नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Patna की ग्यारह फटाफट खबरों को। Holi पर अलर्ट रहेंगे Patna समेत Bihar के सभी अस्पताल। Holi का त्योहार है, ऐसे में किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए Bihar का स्वास्थ्य महकमा अभी से ही तैयार है। मेरी जानकारी के अनुसार आपात स्थिति से निपटने के लिए अस्पतालों की emergency सेवा चौबीस घंटे जारी रखने का आदेश जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ये व्यवस्था शुक्रवार से रविवार तक जारी रहने वाली है। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल PMCH, IGIMS, AIIMS Patna, NMCH, Guru Gobind Singh अस्पताल, Rajvanshi नगर हड्डी अस्पताल, New Gardiner Road अस्पताल, Gardnibagh अस्पताल और अन्य शहरी पीएचसी चौबीस घंटे काम करेंगे। खाने के तेल की कीमत में वृद्धि, लेकिन Patna में सरसों तेल का दाम स्थिर रहने से राहत। Bihar में महंगाई की मार का सामना बिहारवासी लंबे समय से करते आ रहे हैं। इस बीच बिहारवासियों को तेल के दाम ने करारा झटका दिया है। रिफाइंड ऑयल में किलो पर पच्चीस से तीस रुपए की बढ़ोतरी हुई है, जबकि देसी घी, आटा, मैदा और सूजी के भाव भी चढ़ गए हैं। आटा का भाव चार रुपए और मैदा के दो रुपए प्रति किलो बढ़ गया है। मैदा की पचास किलो की बोरियों का दाम अस्सी से सौ रुपए तक बढ़ गया है। हालांकि इन सबके बीच राजधानी Patna में सरसों तेल की कीमत भी स्थिर है, लेकिन माना जा रहा है जैसे जैसे युद्ध लंबा खिंचेगा सरसों तेल से लेकर अन्य खाद्य सामग्रियों की दर में और तेजी आएगी। युद्ध का असर सबसे ज्यादा खाद्य तेलों पर हो रहा है। Patna आने जाने वाले यात्रियों को Global Flight Handling सर्विसेज की मिलेगी सुविधा। Patna आने जाने वाले यात्रियों को Global Flight Handling सर्विसेज बेहतर सुविधा देने वाला है, जिसका फायदा स्पाइस जेट और नॉन स्केड्यूल फ्लाइट से सफर करने वाले यात्रियों को सबसे ज्यादा मिलने वाला है। एयरपोर्ट अथॉरिटी की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार यात्रियों को गो ग्रीन के तहत बैटरी संचालित बस की सुविधा देगी। बस एसी है और व्हील चेयर के यात्रियों को चढ़ने और उतरने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। Global flight handling service Chennai की कंपनी है, जो थाईलैंड की company international JV partner Bags ground services के साथ काम कर रही है। Patna में ये पहली बार ग्राउंड हैंडलिंग करने जा रही है। Patna से बक्सर तक फर्राटा भरते पहुंचेगी गाड़ियां। Bihar में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जब से सत्ता की बागडोर संभाली है, तब से ही वो Bihar में सड़कों का जाल बिछाने का काम कर रहे हैं। इसी कड़ी में अब तक वो बिहारवासियों को कई सड़कों की सौगात दे चुके हैं। वहीं जल्द ही बिहारवासियों को कोइलवर भोजपुर बक्सर फोर लेन की सौगात मिलने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार Patna गया डोभी फोर लेन इकतीस मार्च दो हजार तेईस, आरा मोहनिया फोर लेन जुलाई दो हजार तेईस के अलावा कोइलवर भोजपुर बक्सर फोर लेन और बख्तियारपुर मोकामा फोर लेन इस साल के अंत तक तैयार हो जाएगा, जिसके बाद ही अब Patna से बक्सर तक फराटा भरते हुए गाड़ियां पहुंचने वाली है। Patna के Mahavir Mandir में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। Patna जंक्शन रेलवे स्टेशन से निकलकर उत्तर दिशा की तरफ स्थित है ये मंदिर। रेलवे परिसर से ही सटा हुआ है। उत्तर भारत के प्रसिद्ध मंदिरों में इसका विशेष स्थान है। सत्रह सौ तीस ईसा में इस मंदिर की स्थापना की गई थी। इसमें सभी देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित है और यहाँ राम सेतु का पत्थर, जिसका वजन पंद्रह किलो है, कांच के बर्तन में रखा होता है। ये पत्थर पानी में तैरता रहता है। अगर आप चाहे तो मंदिर में पहले से बुकिंग कर किसी भी भगवान का कथा पूजा पाठ करा सकते हैं। हालांकि इसके लिए आपको बुकिंग के वक्त निर्धारित छोटी सी रकम अदा करनी होगी। आपको बता दें कि Mahavir Mandir का प्रसाद नैवेद्यम का लड्डू पूरे देश भर में प्रसिद्ध है।
Patna में शराब पीने और बेचने के मामले में तिरसठ लोग गिरफ्तार। Bihar में शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन Holi के मौके पर कानून की धज्जियां उड़ने का अंदाजा पहले से ही प्रशासन को भी था। यही कारण भी है कि प्रशासन ने अब Holi को ध्यान में रखते हुए सख्ती बढ़ा दी है। इस बीच बीते दिन Holi के मद्देनजर अपराधियों और शराबियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने विभिन्न थाना क्षेत्र में छापेमारी की। इस दौरान शराब पीकर हंगामा करते और शराब बेचने के मामले में तिरसठ आरोपियों की गिरफ्तारी की गई। वहीं अन्य मामले में फरार चल रहे चार अपराधी पकड़े गए। खबर लिखे जाने तक सभी को पुलिस ने जेल भेज दिया था। अब विदेश मूल के छात्र पढ़ सकेंगे Patna के इस संस्थान में। राजधानी में अब विदेशी छात्रों के पढ़ने लिखने का रास्ता खुल गया है, क्योंकि Patna के प्रतिष्ठित संस्थान सीआईएमपी में अब विदेशी मूल के छात्रों को भी Patna में पढ़ने का मौका मिलने वाला है। इसको लेकर भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत बहुआयामी उपक्रम एजुकेशनल कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेड द्वारा चलाए जा रहे स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम में विदेशी मूल के छात्रों के अध्ययन और अध्यापन के लिए संस्थान को अधिकृत कर दिया गया है। इस उपलब्धि पर संस्थान के कार्यकारी निदेशक डॉक्टर राणा सिंह ने प्रसन्नता व्यक्त की है। Bihar में कोरोना के मामलों में जारी है गिरावट। Bihar में कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में 10 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद ही Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या 48 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम राजधानी Patna की बात करें तो Patna में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक मामले की पुष्टि हुई है। Patna एयरपोर्ट पर यात्रियों ने जमकर काटा बवाल। बीते दिन Patna एयरपोर्ट के अंदर देर शाम को यात्रियों ने जमकर हंगामा किया। हुआ कुछ यूं कि स्पाइस जेट की फ्लाइट संख्या एस जी सात सौ छप्पन के यात्रियों एयरपोर्ट के अंदर हंगामा कर रहे थे। आपको बता दें कि ये फ्लाइट Patna से पूना जाती है। इसमें बोर्डिंग टाइम दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट है, पर काफी समय बीत जाने के बाद भी फ्लाइट अभी तक उड़ान नहीं भर सकी थी। आलम कुछ यूं था कि यात्री एयरपोर्ट के अंदर सात घंटे से ज्यादा इंतजार कर रहे थे। यात्रियों का आरोप है कि एयरलाइंस की तरफ से हर बार कहा जाता है कि अगले घंटे फ्लाइट रवाना होगी, पर अभी तक हुई नहीं थी, जिसके चलते यात्रियों ने एयरपोर्ट के अंदर काफी हंगामा किया। Patna में दिखा Holi का अनोखा जश्न। Bihar के राजधानी Patna में एक वाटर पार्क में आयोजित Holi समारोह अनोखे अंदाज में बनी। इस दौरान एक लोग एक दूसरे की तरफ चप्पल उछालते हुए देखे गए, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वहीं Bihar वासियों को शनिवार को खेली जाने वाली असली Holi का भी बेसब्री से इंतजार है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हजार चार सौ अस्सी रुपए है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम इक्यावन हजार सात सौ नब्बे रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सत्तर हजार रुपए है। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पाँच दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर है। आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम तापमान बत्तीस डिग्री सेल्सियस है, वहीं न्यूनतम तापमान बाईस डिग्री सेल्सियस है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अनु कुमार, कवीश सिंह, मृणाल कुमार, प्रहलाद जोशी, प्रभा कुमारी, मयंक कुमार, पंकज कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Holi के मौके पर प्रमुख चौक चौराहे पर पुलिस का पहरा होता है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Patna की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।